हेलो स्टूडेंट्स, ये हमारी संस्कृत की क्लास है। हमारा द्वितीय पाठ है वर्णाभ्यास। आज हम ये पढ़ेंगे और इसे समझेंगे। भाषाया मूल वर्णा वर्णाना व्यवस्थित क्रम एवं वर्णमाला इति अनेन आधारेण एवं अभिव्यक्ति संभवती। भाषा का मूल वर्ण होते हैं और वर्णों के व्यवस्थित क्रम को हम वर्णमाला कहते हैं। इसी के आधार पर अभिव्यक्ति संभव होती है। एक दूसरे की बात समझना ये सब इससे ही संभव हो पाता है। पाणिनेः प्रयासेन प्राप्ता एषा वर्णमाला भारतीयानां भाषाणां मूलाधार अस्ति। पाणिनि के प्रयासों से ही वर्णमाला भारतीय भाषा का मूलाधार बनी। वर्णमालाया स्वरूपम एतादृशम अस्ति। वर्णमाला का स्वरूप इस प्रकार से यहाँ दिया गया है। वर्णा वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वरा और व्यंजनानि। पहले हम स्वर देखेंगे। स्वर कितने प्रकार के हैं? तीन प्रकार के हैं। ह्रस्व स्वरा, दीर्घ स्वरा, अयोगवाहो। ह्रस्व स्वरा, इनको बोलने में हमें कम समय की ज़रूरत पड़ती है। जैसे अ, ई, उ, री, ल, ये पाँच हैं। दीर्घ स्वरा, इनको बोलने में हमें थोड़ा अधिक समय लगता है। जैसे आ, ई, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ। दीर्घ स्वर आठ हैं। अयोगवाहो। अयोगवाह जो होते हैं, ये स्वर इनके उच्चारण में मुख और नाक दोनों का ही प्रयोग होता है। ये हैं अनुस्वार, अंग और विसर्ग, अह। तो इस तरह से ह्रस्व स्वर पाँच, दीर्घ स्वर आठ और अयोगवाह दो। तो कुल मिलाकर के संस्कृत में स्वर कितने हो गए? पंद्रह स्वर हो गए हैं। अब हम व्यंजन देखेंगे। व्यंजन कितने प्रकार के हैं? व्यंजन चार प्रकार के हैं। स्पर्श व्यंजनानी, अंतस्थ व्यंजनानी, इन्हें अर्ध स्वर भी कहते हैं, ऊष्म व्यंजनानी और संयुक्त व्यंजनानी। पहला है स्पर्श व्यंजनानी। स्पर्श व्यंजन ये कितने हैं? ये पच्चीस हैं टोटल। तो स्पर्श व्यंजन जो होते हैं उनको हम बोलेंगे क, ख, ग, घ, ड़, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ड़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म। इस तरह से ये कुल पच्चीस हैं। अंतस्थ व्यंजनानी ये कितने हैं? ये चार हैं। य, र, ल, व।
उष्म व्यंजनानी, उष्म व्यंजन चार हैं। श श, स, ह। संयुक्त व्यंजनानी, ये दो वर्णों से मिलकर के बनते हैं। जैसे श बनता है क और श से मिलकर के, क, श, अ, ये मिलकर के श बन गया। त्र, त प्लस र प्लस अ, ये मिलाकर के त्र बनता है। ज्ञ, ज प्लस य प्लस अ, ये मिलकर के ज्ञ बनता है। श्र, श प्लस र प्लस अ मिलकर के श्र बनता है। तो इस तरह से ये सब कुल मिलाकर के सैंतीस व्यंजन हो जाते हैं। स्वर पंद्रह है और व्यंजन सैंतीस होते हैं। अब इसके बारे में हम देखेंगे कि ये व्यंजन, इनकी परिभाषा हम अगले पेज में देखेंगे। अब हम इनकी परिभाषा देखेंगे। ह्रस्व स्वरा, ह्रस्व स्वरा कितने हैं? जैसा कि अभी हमने देखा था, पांच हैं। येषा स्वर स्वराणाम उच्चारणे न्यूनता नीति न्यून समय अपेक्षित भवति। इन स्वरों के उच्चारण में कम से कम समय लगता है। दीर्घ स्वरा, ये आठ हैं। ह्रस्व स्वरादपेक्षया अधिक काल अपेक्षित भवति। ह्रस्व स्वर की अपेक्षा इसको बोलने में अधिक समय लगता है। स्पर्श व्यंजनानी, ये पच्चीस हैं। येषां वर्णाना उच्चारणम मुख गुहात विभिन्न स्थानेभ्य स्पर्श्यन भवति। इन वर्णों के उच्चारण में मुंह के कई स्थानों को का स्पर्श होता है, टच होता है। अंतस्थ व्यंजनानी, ये चार हैं। ये वर्णा स्वरेषु समाहितः भवन्ति ते एवं अंतस्थ व्यंजनानी। ये वर्ण जो, ये वर्ण जो होते हैं ये अंदर से इनमें से मुंह से आवाज निकलती है जब हम बोलते हैं तो, इसलिए इन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। उष्म व्यंजनानी, ये चार हैं। इनको बोलने में अतिरिक्त ऊर्जा लगती है। येषां वर्णानाम उच्चारणे मुखादुष्मा निसरति ते उष्म व्यंजनानि भवति। मुंह से अत्यधिक ऊर्जा लगती है, एनर्जी लगती है इसको बोलने में, इसलिए इन्हें उष्म व्यंजन कहते हैं। अयोगवाह, ये दो होते हैं। येषां स्वर वर्णानाम उच्चारणम मुखनासिकाभ्याम संयोगेन भवति। इनको, इन स्वर वर्णों के उच्चारण में मुंह और नाक का दोनों का प्रयोग होता है बोलने में। संयुक्त व्यंजनानी, ये चार हैं। ये वर्णादाभ्याम व्यंजन वर्णाभ्याम संयोगेन निर्मिता भवति। ये वर्ण जो होते हैं ये दो व्यंजन वर्णों से मिलकर के बनते हैं। आहत्य वर्णा बावन, इस तरह से ये सब मिलाकर के बावन हो जाते हैं। अब स्वर देखेंगे हम कौन कौन से स्वर हैं। स्वराह अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ऋ, ल, ए, ऐ, ओ, औ। अयोगवाह अंग, अनुस्वार, अह, विसर्ग। व्यंजनानी, व्यंजन देखेंगे अब हम। क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म। ये क से लेकर के म तक के स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं।
य, र, ल, व, इन्हें हम अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। श श, स, ह, ये ऊष्म व्यंजन होते हैं। श, त्र, ज्ञ, श्र, इन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। अब इनका उच्चारण स्थान देखेंगे हम। सबसे पहले है क वर्ग। क वर्ग में कौन से वर्ण है? क, ख, ग, घ, ड़, ह, अ, आ। इनका उच्चारण का स्थान क्या होता है बोलने का? कंठ, गला, गले से आवाज़ निकलती है। च वर्ग। च वर्ग के वर्ण हैं च, छ, ज, झ, ञ, श, य, इ, ई। इनका उच्चारण स्थान क्या है? तालु। तालु से आवाज़ निकलती है अंदर, तालु। ये जीभ के जो ऊपर का भाग होता है, तालु। ट वर्ग। ट, ठ, ड, ढ, ण, श, रि, र। ये ट वर्ग के हैं। ये इसका उच्चारण स्थान है मूर्धा, जो तालु से ऊपर का हिस्सा होता है उसे हम मूर्धा कहते हैं। त वर्ग। त वर्ग में कौन से वर्ण आते हैं? त, थ, द, ध, न, स, ल, ल। ये सारे वर्ण त वर्ग में आते हैं और इनका उच्चारण है दंता, दांत। इनको बोलने में दांत में हमारा टच होता है। प वर्ग। प वर्ग में कौन कौन से वर्ण हैं? प, फ, ब, भ, म, उ, ऊ। इसको बोलने में हमारे होठ टच होते हैं। ओष्ठ मतलब होठ, ओठ टच होते हैं। जब हम बोलते हैं प, फ, तो हमारा होठ टच होता है। आगे है ए, ऐ। इसको बोलने का है स्थान कंठ, गला, तालु। गला और तालु दोनों इसमें टच होता है। ओ और आओ, इनको बोलने का भी कंठ और ओष्ठ, इसमें भी कंठ और ओष्ठ मतलब होठ, दोनों टच होते हैं, गला और होठ। व, व में हमारा दंत और ओष्ठ मतलब दांत और होठ, ये टच होता है, उसका उपयोग होता है। ड़, य, ड़, न, म, इसको बोलने में इनका उच्चारण स्थान होता है कंठ, गला, तालु, मूर्धा, दांत, ओष्ठ, नासिका मतलब नाक। ये सारे ही यूज होते हैं इसको, इन सबको बोलने में। तो इस तरह से सब वर्ग के अलग अलग वर्ण हैं और उनका उच्चारण स्थान है। इनको आप और ध्यान से पढ़िएगा और इसे समझने की और कोशिश करेंगे आप, और वीडियो को बार बार देखेंगे।